हेलो एवरीवन, आज मैं आपको MACD इस इंडिकेटर के बारे में बताने वाला हूँ। इस इंडिकेटर के इम्पोर्टेंस के बारे में बताने वाला हूँ। लिटरली बहुत ही अच्छा, बहुत ही यूजफुल इंडिकेटर है ये। ऑलरेडी मैंने इस टॉपिक के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई है कि MACD इस इंडिकेटर को कैसे यूज़ करना है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा रहेगा, सबसे पहले वो वीडियो देखो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो की लिंक आपको मिल जाएगी। आज मैं आपको लाइव करके दिखाने वाला हूँ, वो MACD इंडिकेटर को लाइव इस्तेमाल करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ मेरे Expert Option के स्क्रीन के ऊपर, यानी कि जिस प्लेटफॉर्म पर मैं ट्रेडिंग करता हूँ उस प्लेटफॉर्म के ऊपर मैं जो लेके जाने वाला हूँ। अगर आपने अभी तक मेरा ट्रेडिंग का बेस्ट एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास अभी twenty five thousand rupees real balance है और twenty five thousand rupees bonus है। सो, इसी अमाउंट के साथ हम लोग जो है करने वाले हैं। और ये भी जो है एक अकाउंट हैंडलिंग है, किसी और का अकाउंट है जहाँ पर इन्वेस्टमेंट उनका है, अकाउंट उनका है, ट्रेडिंग मैं करने वाला हूँ। सो अमाउंट में थ्री थाउजेंड रुपीज़ सेलेक्ट कर दिया है मैंने एंड मैं फर्स्ट ट्रेड लगाने के लिए रेडी हूँ। एंड थ्री थाउजेंड रुपीज़ दोस्तों मैंने डाउन के लिए लगा दिए हैं थर्टी सेकेंड्स के लिए। एक्चुअली अभी मैंने वो इंडिकेटर यूज़ नहीं किया है, अभी मैंने MACD इंडिकेटर को यूज़ नहीं किया है। पहले मैं नॉर्मल ही ट्रेडिंग कर रहा हूँ। पहले हम लोग देखते हैं कि मैं जीत रहा हूँ या फिर हार रहा हूँ। अगर मैं कंटिन्यूसली हारने लग जाऊँगा तब मैं वो जो इंडिकेटर है वो यूज़ करूँगा, फिलहाल यूज़ नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पर तो लग रहा है शुरुआत बुरी ही होने वाली है एंड लॉस हो गया है, तो मैंने फोर थाउजेंड रुपीज़ सेलेक्ट कर लिया है and four thousand rupees again दोस्तों मैंने डाउन के लिए लगा दिए हैं थर्टी सेकेंड्स के लिए। देखो पहले मैं थ्री थाउजेंड रुपीज़ मैंने लगाए, वो हार गया। अब तीन हज़ार को कवर करने के लिए मुझे चार हज़ार रुपये लगेंगे। अगर ये जीत गया तो मेरे तीन हज़ार रुपये कवर हो जाएंगे। फिर से मैं ट्रेड करूंगा। फिलहाल अभी मैं वो इंडिकेटर यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, वो स्ट्रैटेजी यूज़ नहीं कर रहा हूँ। पहले मैं नॉर्मल ट्रेड कर रहा हूँ। और हमेशा ये आदत आपको रखनी चाहिए, पहले कुछ ट्रेड्स हमेशा वार्म अप ट्रेड्स ही होने चाहिए। यहाँ पर मेरे पास इन्वेस्टमेंट भी वैसे तो कम ही है। सो देखते हैं, अभी तक तो ग्राफ नीचे है मेरा, शायद नेटवर्क का इशू आ गया। ओके तो दोस्तों यहाँ पर भी लॉस हो गया है। देखो लास्ट सेकेंड पर ग्राफ ऊपर चले गया, लास्ट सेकेंड पर, मतलब जीत ही गए थे यार हम लोग ये ट्रेड तो, लेकिन अब अब कुछ करना पड़ेगा, अब कुछ करना पड़ेगा। हम्म, चलो अब ये काम करते हैं हम लोग। अभी हम लोग जो है ये स्ट्रेटेजी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसको यूज़ करने के लिए हमें पहले इंडिकेटर्स में जाना पड़ेगा, एम एस सी डी सेलेक्ट करना पड़ेगा। और मैं जो है दोस्तों टाइम लिमिट मैंने तीन मिनट का कर दिया है। I am ready to go. Okay, इस इंडिकेटर को अनेबल कर दिया है। अब मैं चार चार हज़ार के तीन ट्रेड लगाऊंगा, यानी कि टोटल बारह हज़ार रुपये लगाने के लिए मैं रेडी हूँ। ग्राफ्स को एकदम ध्यान से देख रहा हूँ, जो मैंने इंडिकेटर को ऑन किया है उसको एकदम प्रॉपरली देख रहा हूँ। बस एक हिंट मिल जाए तो मैं वो ट्रेड कर सकता हूँ। आपको देखो नीचे दो लाइंस दिख रही होंगी, एक ऑरेंज लाइन और एक ब्लू लाइन दिख रही होगी। जैसे ही ब्लू लाइन ऊपर की तरफ मूव होगी उस टाइम हम लोग को जो है लगाना है ट्रेड। तो फ़िलहाल के लिए तो मैं वेट ही कर रहा हूँ। एकदम क्लोजली, एकदम क्लोजली देखना है, पूरा कॉन्सेंट्रेट, पूरा पूरा कॉन्सेंट्रेट आपको ग्राफ्स पर ही देना है। वो जो नीचे के दो लाइन्स है ना, ऑरेंज लाइन और ब्लू लाइन, उसके ऊपर पूरा फोकस करना है। वो जो बार्स आपको दिख रहे हैं ऑरेंज और ग्रीन कलर के बार्स ना, उस पर फोकस मत करो, उस पर फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। और ये मैंने वीडियो में बताया था, मेरे पिछले वीडियो में। पूरा पूरा फोकस कर रहा हूँ मैं। और, और हमेशा याद रखना, ये अभी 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 शायद बनेगा, अभी शायद बनेगा, अभी चांस बनेगा। देखो ब्लू लाइन ऊपर जा रही है, ऑरेंज लाइन भी अभी यहाँ पर क्रॉस हो गई है। और दोस्तों मैंने दो ट्रेड्स, अरे तीसरी ट्रेड लगाने में थोड़ा सा लेट हो गया, लेकिन देख सकते हो जैसे ही ब्लू लाइन ने ऑरेंज लाइन को क्रॉस किया वैसे ही मैंने जो है ट्रेड लगा दी है। टोटल ट्रेड्स मैंने लगाई तीन ट्रेड्स, चार हज़ार के तीन ट्रेड्स, यानी कि टोटल अमाउंट मैंने लगाया है बारह हज़ार रुपये। अगर दोस्तों मैं ये बारह हज़ार रुपये जीत जाता हूँ तो लगभग मुझे कुछ दस हज़ार रुपये तो भी मिलने चाहिए, दस हज़ार रुपये मिल जाएंगे। यानी कि हम लोग अभी तक लॉस किए थे दो ट्रेड्स, तीन हज़ार की और एक चार हज़ार की, यानी कि टोटल लॉस था सेवन थाउजेंड का। अगर अब हम लोग जीतते हैं तो टोटल प्रॉफिट होगा हम लोग का दस का, यानी कि दस में से सात गए, तीन हज़ार, तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये हम लोग प्रॉफिट में आ जाएंगे अगर ये ट्रेड प्रॉफिट होती है तो, ठीक है। स्टार्टिंग के दो ट्रेड्स में मैंने नॉर्मल ट्रेड्स किए, कोई भी इंडिकेटर यूज़ नहीं किया, कोई भी स्ट्रैटेजी यूज़ नहीं की। लेकिन जब दो ट्रेड्स कंटिन्यूसली मैंने लॉस किया तब जाके मैंने तीसरी ट्रेड में जो है एम एस सी डी इस इंडिकेटर को यूज़ करके एम एस सी डी strategy जो है यूज़ की है। अब देखना है कि क्या रिजल्ट आता है। थ्री मिनट्स का टाइम फ्रेम तो हमारे पास है। तब तक दोस्तों मैं आपको मेरा इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा कि मेरा नाम है dj trader. मैं पिछले छः सात सालों से binary trading कर रहा हूँ। मैंने एक कैंपेन चलाया है जहाँ पर जितने भी लोगों ने अब तक ट्रेडिंग में लॉस किया है, मैं सभी को लॉस रिकवर करके देना चाहता हूँ और दे रहा हूँ। अभी तक मैंने दस हज़ार से भी ज़्यादा लोगों की हेल्प की है लॉस कवर करने में और उससे भी ज़्यादा लोगों की हेल्प की है ट्रेडिंग से पैसे कमाने में। बहुत सारे लोग मेरे साथ जुड़ते हैं, जिनके पास कम इन्वेस्टमेंट है, जिनके पास बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है, सभी तरह के लोग मेरे साथ जो है यहाँ पर जुड़ते हैं। अगर आपके पास कम से कम पाँच छः हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट भी है तो भी आप मेरे साथ जुड़ के ट्रेडिंग से डेली पैसे कमा सकते हो। अगर आपके पास पाँच छः हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट है तो आप मेरा पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो जिसकी फ़ीस टू ट्रिपल नाइन है। और उसके बाद जो आपके पास फिर दो तीन हज़ार रुपये बचेंगे उसके साथ आप मेरे ग्रुप में काम कर सकते हो। डेली मैं सिग्नल्स देता हूँ। सिग्नल्स यानी कि मैं आपको बताऊँगा कि कब आपको ट्रेड करना है, कहाँ ट्रेड करना है, कितने अमाउंट से करना है, सब कुछ मैं बताऊँगा। सिर्फ दिन का आधा घंटा आपको मुझे देना होता है। आप मेरे ग्रुप से महीने का दस से बारह हज़ार रुपये घर बैठे आराम से कमाओगे। सो ये अपॉर्चुनिटी आपके पास है। फिलहाल ग्राफ नीचे की तरफ बढ़ रहे हैं, बढ़ना तो नहीं चाहिए, देखो देखते हैं। और उसी के साथ साथ अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है तो आप अकाउंट हैंडलिंग भी करा सकते हो। अगर आपके पास चालीस पचास हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट है तो अकाउंट हैंडलिंग करा सकते हो। अकाउंट हैंडलिंग यानी कि इन्वेस्टमेंट आपका होगा, अकाउंट आपका होगा, उसमें ट्रेड मैं करूँगा और जो भी प्रॉफिट होगा हम दोनों का होगा। सो अकाउंट हैंडलिंग भी फिलहाल ये भी मेरे पास जो है अकाउंट हैंडलिंग के लिए आया है। यहाँ पर रियल इन्वेस्टमेंट इनका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है। अब इनके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ को मुझे कन्वर्ट करना है फोर्टी फाइव यानी कि बीस हज़ार का जो है प्रॉफिट करके देना है। और यहाँ पर दोस्तों सक्सेसफुल देख सकते हो फर्स्ट ट्रेड, ये देखो यहाँ पर हम लोग जो है जीत चुके हैं। एक्चुअली इसमें दो ही ट्रेड्स दिखा रहा है, अभी एक ये दूसरी वाली है। टोटल अभी यहाँ पर आपको बैलेंस दिख रहा है twenty eight thousand rupees two hundred. Bonus को मत देखो, ठीक है, बोनस तो वो एज it is ही रहेगा। सबसे पहले रियल बैलेंस पर फोकस करो। पहले हम लोग का रियल बैलेंस था ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़, अभी हम लोग का रियल बैलेंस हो गया है twenty eight thousand two hundred rupees, यानी कि थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ का हम लोग को जो है यहाँ पर प्रॉफिट हो चुका है। स्टार्टिंग में आपने देखा मैंने कोई भी इंडिकेटर यूज़ नहीं किया, नॉर्मली ट्रेड्स किया और स्टार्टिंग के दोनों ट्रेड्स में हार गया। जब मैं दो ट्रेड्स कंटिन्यूअसली हार गया, एक बड़ा अमाउंट हार गया। देखो इन्वेस्टमेंट जब पच्चीस हज़ार है, पच्चीस हज़ार में से अगर मैं सात हज़ार हार गया हूँ तो एक बड़ा अमाउंट हार गया हूँ ना मैं। उसके बाद फिर मैंने एक रिस्क लिया जहाँ पर मैंने एम एस सी डी इंडिकेटर को यूज़ किया, एम एस सी डी strategy को यूज़ करके बारह हज़ार रुपये लगाए। देखो ये रिस्क का काम है, पच्चीस हज़ार इन्वेस्टमेंट में अगर मैं बारह हज़ार की एक ट्रेड कर रहा हूँ तो बहुत ज़्यादा रिस्क का काम है, लेकिन मुझे इंडिकेटर के ऊपर भरोसा था, इसके लिए मैंने बारह हज़ार रुपये लगाए और फाइनली हम प्रॉफिट में आ गए। लॉस कवर भी हो गया और प्रॉफिट में भी आ गए। तो ये तो एक अकाउंट हैंडलिंग का पार्ट है। सो, ऐसे ही मेरे पास बहुत सारे अकाउंट हैंडलिंग्स हैं जहाँ पर मैं लोगों की हेल्प करता हूँ, अलग अलग तरीके से मैं जो है हेल्प करता हूँ। सो, सबसे पहले अगर आपको ये इंडिकेटर को, इस स्ट्रैटेजी को समझना है तो मेरी कल वाली वीडियो देखो, जिसमें मैंने MACD indicator के बारे में फुल इंफॉर्मेशन से बनाई है वो वीडियो। उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आपको ट्रेडिंग रिलेटेड कुछ भी पूछना है, कुछ भी, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करो, मैं आपसे इंस्टाग्राम पर चैट कर लूँगा। जो भी आपके डाउट्स रहेंगे सब कुछ जो है मैं क्लियर कर दूंगा। इंस्टाग्राम की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आज का वीडियो अगर अच्छा लगता है तो जाने से पहले एक लाइक कर देना, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि ट्रेडिंग रिलेटेड कोई भी नई वीडियो लेके आओ तो सबसे पहले उसे आप देख सके।